हे दोस्तो विल्कम टू आ चैनल स्टॉक मार्केट इंडिया आप अगर चैनल पे निया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर दा जनुएन इंफरमेशन और आपका कोई कोई रिस है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना तो दोस्तो आज है 18th October 2021 आज से ठीक दो दिन पहले मतलब Saturday के दिन D-Mart का रेजल्ट आउट हुआ था quarter 2 का कमपनी का रेजल्ट तो दोस्तो बहुत ही बहुत ही बहुत ही शांदार देखने को मिला बट उसके बाब जुद भी आज की रेट पे D-Mart ने जैसे आज अपना All Time High भी टच किया ठीक वैसे D-Mart के शेयर के अंदर लगबग साज से 8% की गिरावाट भी देखने को मिला ये गि जैसे समझ आए तो दोस्तो अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमेट अकॉन नहीं है तो अपस्टॉक जैसे बड़े प्लाटवर्ण में डीमेट अकॉन उपेन कर सकते है जहां पर आपका ब्रोकरेज प्रीज ना के बड़ाबा लगता है लिंक आपको वीडिय दिन पहले यानि शनीवार सैडर्डे के दिन डीमार्ट का क्वाटर टू का रेजल्ट आउट हुआ था जिसको पर मैं अल्लेडी एक रिव्यू वीडियो कर चुका हूं तो डीमार्ट का रेजल्ट तो बहुत ही शांदार बहतर ही नाया था क्योंकि यार और पर नेट प्र 5,900 रुपाई पे और शेर दोस्तों अगर हम देखा जाए आज के अल्टाइम हाई से जब टच किया उसके बात से आस तक अल्मोस्ट 17% के आसपर शेर गिरा है नॉर्मली तो आज देखने को मिल लेकि 8% के आसपर शेर गिरा है पर एक्चुल इसका जो अल्टाइम हाई क्या रिजन है उसके साथ साथ दोस्तों क्या आपका स्ट्राइजी हो सकते डी माट के अंदर आगे का इसको पूरा डिस्काशन करेंगे ए टू जेट वीडियो को पूरा अंतक जरूर देखना इतना में आपको रिक्वेस्ट करता हूं सबसे पहली बात दोस्तों ये कोई ए इंप्रेस करने में दोरा सा फेल हुए यहां पर बताया जा रहा है एनलिस्ट सी मैसिब डाउन साइट तो मार्केट का जो बड़े-बड़े एक्सपर्ट सी आप बोल सकतो ब्रोकरेज कंपनी से एनलिस्ट है यहां पर डाउन साइट टार्गेट दे रहा है तो देखिए य जब शेयर में गिरा तो मोतिला लोस्वाल का जो टार्गेट है चार हाजार नौसो उसी लेबल के उपर आके क्लोजिंग दिया और यहां पर जो आप बोल सकतो कि यहां पर जो इसके पीचर रिजन लिखा हुए वह बेसिकली दिया है कि बहुत ज़दा ओवर बलू यह स्ट जल करने का अचए अच एल करने का टार्गेट दिया है और यह इसके साथ यह नहीं यह फिर से यह नहीं बताया जाए और फिर से यहां पर 20% का आसपास यह शर्गिर्द सकता है इसके पिचे जो डीजन लिखा हुए दोस्तों यहाँ पर आप देख सकतों कि upside risk fast turned around e-commerce operation and lower than expected comprehensive intensity उसके साथ साथ ये stock भी बहुत जदा overvalued zone में चल ला था ये भी एक reason है उसके बात दोस्तों देखी एडलवीच की तरब से भी दोस्तों मतलब यह तो ऐसा टार्गेट दोस्तों बहुत ही मुझे नहीं लगता है कि दिवाट अभी आने का चांस है ऐसा टार्गेट एनलिस्ट एडलवीच हैब दा लोएस टार्गेट प्राइस सेट ऑफ दा स्ट्रॉक 3782 मतलब जो आईसे से से स आया है नेगेटिव टार्गेट दिया है तो जिससे करण हमें शेयर के अंदर इतना भारी भर कम ते जो गिरावट देखने को मिला है और इसके साथ साथ जो बाकी एक्सपर्स भी बहुत जादा एक्सपेंसिव हो गया ता यहां पर देखें तो मैसिव ऑपर्चुनिटी औ बहुत ज़्यादा हाइली एक्सपेंसिव हो गया था तो जिससे करण यहां पर हमें डाउनसाइड या आप बोल चकते एक छोटा मोड़ा प्रॉफिट बूखिंग देखने को मिला अब जो इंपोर्टेंट सवाल आ रहा है दोस्तों आपका स्ट्रेटिजी क्या होगा यह अब भी दोस्तों वीडियो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होने जा रहा है ध्यान से सुनना और अब्जर्ब करना दोस्तों सबसे पहला वीडियो में डीमाट की उपडेट किया था दीमाट का क्वाटर टू का रिजल के वबर आपने अगर वो वीडियो देखा तो आप क्लियर कट में आपको वहां पर बताया था आपको कि कोई भी शेयर दोस्तों कितने भी अच्छों जाएं कितने भी अच्छा रेजल कर दें हाईली ओवर बोर्ट जोन पर लॉंग टम में रह सकता इसके पहले भी देखेश एसी ओवर बोर्ट जोन पर आ गया तो उसका आज की रेट में गिरावाट के साथ साथ शेयर जहां पर हाईली ओवर बोर्ट जोन पर था वहां से दोस्तों नीचे गिरिके 67 के आसपास महुच चुका यानि स्ट्रॉंग जोन पर आ रहा है दोस्तों डी माट की ऊपर तो कोई यहां पर सवाली नहीं आता है कंपनी फंड दुनिया का सबसे सफली इंबेस्टर वरेंड वाफिट जी क्या बोलता है जब मार्केट बहुत जादा आप बोल सकतो बियरिश या बहुत जाद यहां पे डड़ावा हो फियर जोन में हो उस टाइम पे आपको थोड़ा सा बुलिश हो जाना चाहिए यानि थोड़ा सा ला रेट वालला इसको अब्दर्व कीज़ी द्हानसे मैं आपको छे मैने का चार्ट दिखाता हूं यह जो डेट कलर वाला लाइन जो कि यहां पीडेट करता है ट्वेंटी डेस का यह में मतलब रेट कह लोड़ा लाइन ब्लू कलर वाला लाइन हुए 50 डेस का यह में एक्स प परदर गिरवाट होता है तो सबसे जो इंपोर्टेंट सपोर्ट लेवेल लेगा हो रहेगा सारे 4000 रुपए कर लेवेल तो अभी आपके सामने दो अप्शन है कैसा दो अप्शन ध्यान से सुनना कल अगर मार्केट जब ओपन होगा डीमाट का शेयर प्राइज अगर 5000 रुप अगर 5000 के नीचे ओपन होता है मतलब आज की रिट में जो क्लोजिंग प्राइस है उसके आसपास या उससे भी नीचे ओपन होता है तो उसकेस में आप वेट करना शेयर 4750 यह लेविल दो लेविल मैं आपको बता दिया सबसे वहला लेविल दो कंडिशन में एक 5000 उपर उप पोजिशन बारना दूसरा अगर नीचे ओपन होता है तो उसकेस में आप 4750 से आप शेयर को खड़ीदारी करना स्टार्ट करते ना क्योंकि जब बात आता है लॉंग टर्म की बात बोलता हूं शौर्ट टम इंवस्टर की मतलब बात नहीं बोलता हूं तो अगर आपका टार अगरेज में मिल गया तो फटा-फट उठा लेना चाहिए बिना किसी वेट किरे आज की रेट पर दोस्तों कारोबार बहुत बहतरीन देखने को मिला क्योंकि लोग को पता है क्वालिटी शेयर है क्वालिटी शेयर जितना गिरे उतना ही डेलिवरी उठाओ दबा क्या माल तो देखें जहां पे 47 लाग के आसपाश शेयर ट्रेडिंग हो है जिसके अंद्रा में डेलिवरी देखने को मिला है 32% के आसपाश शेयर तो लॉंग टर्म के लिए अच्छा कंपनी है इतना ही मैं बोलूँगा वीडियो के यह पर वाइंड अप करता हूँ वीडियो अच् करके जरूर एंकरेज करना मिलता एंग्स वीडियो पे तब तक के लिए टेक्र बाबाई जय हिंद